नमस्कार दोस्तों, मैं कल्पना भोंडेकर भोंडेकर किचन में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम जो रेसिपी देखने वाले हैं वो मटर पनीर। रेसिपी मैं आपको बताने वाली हूँ, आप प्लीज़ आप घर में ट्राई करके देखें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगती तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।
आज हम मटर पनीर को बिना क्रीम के और बिना कैशू नट पेस्ट के बनाने वाले हैं, जो कि बहुत ही चटपटा और टेस्टी बनता है। सबसे पहले हम पैन में तीन टेबलस्पून ऑयल ले लेंगे और उसमें पनीर के पीसेस डालेंगे। इसे हमें रोस्ट करना है। मटर पनीर में अगर हम पनीर को रोस्ट करते हैं तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, लेकिन अगर आपको पसंद नहीं है तो फिर आप ना करें। मैं आगे भी इसमें टिप्स देने वाली हूँ, तो बनी रहिए लास्ट तक वीडियो के साथ साथ। और इसे रोस्ट करने के लिए हमें चारों तरफ से ऐसे फ्लिप करना है। हमें टिप नंबर वन में इसमें बताना चाहूँगी कि इसे हमें शैलो फ्राई करना है, हमें डीप फ्राई नहीं करना है, जिसके कारण जो पनीर में जो पानी के कंटेंट्स रहते हैं वो उड़ते नहीं हैं और अच्छे से हम शैलो फ्राई कर लेते हैं। उसी सेम पैन में थोड़ा सा ऑयल बचा है तो मैंने उसमें अनियन डाल दिया, दो इंच के करीब करीब जिंजर और 10 से 12 कलियाँ गार्लिक की डाल दिया और इसे थोड़ा सा सौटे करेंगे लाइट ब्राउन होते तक। अगर इसे हम भून लेते हैं तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आप चाहे तो इसमें टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं टमाटर बाद में प्यूरी एज अ प्यूरी डालूंगी उसमें। तो ये हो गया, लाइट ब्राउन कलर का हो गया, तो हम इसे अभी ब्लेंड कर लेंगे, ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर दें और इसे अच्छे से स्मूथ पेस्ट बना लेंगे हम इसका। बढ़िया, तो हम इसे अभी ब्लेंड कर लेंगे। तो देखिए ऐसा पेस्ट बना लें। अब इसे साइड में रख देंगे। अब हमें ग्रेवी बनानी है, तो हमने कढ़ाई में आधा कप के पास पास ऑयल ले लिया है और उसमें एक चम्मच हम जीरा डाल देंगे और एक बे लीव्स डाल दूंगी मैं, तेज़पत्ता, और दो लाल मिर्च डाल दूंगी और एक इंच के पास पास मैंने सिनेमन स्टिक डाल दिया है और एक बड़ी इलायची जिसे हम वेलचा भी बोलते हैं, और एक हमने मैंने जायपत्री डाल दिया और एक डाल दूंगी मैं ग्रीन इलायची। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और ग्रेवी में खुशबू बहुत अच्छी आती है। इसमें आठ से दस मैंने ब्लैक पेपर डाल दिया है और इन्हें थोड़ा सा रोस्ट होने दें। अब हमें इसमें अपना अनियन का पेस्ट डाल देना है जो हमने इससे पहले बनाया था, तो इसे हम डाल देंगे और इसे हमें रोस्ट कर लेना है पाँच से सात मिनट तक। और ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है क्योंकि हमने इससे पहले भी इसे रोस्ट कर लिया है। तो इसे हमें जस्ट चलाना है पाँच से सात मिनट ऑयल में अच्छे से, और लाइट ब्राउन होते तक हमें इसे भूनना है। और जब ये पैन छोड़ने लग जाएगा तो हम समझ जाएंगे कि हमारा जो पेस्ट है वो रेडी हो गया है। तो देखिए ये पैन छोड़ने लग गया है, इसका मतलब हमारा पेस्ट अभी रेडी हो गया है। तो अब हम इसे ज़्यादा नहीं भूनना है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी चलने लगती है। तो ये रेडी हो गया है। तो अब हम इसमें हाफ टी स्पून मैंने इसमें टर्मरिक पाउडर डाल दूंगी और एक चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया, एक चम्मच मैंने गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया और इसे अच्छे से मिला लेंगे और एक मिनट तक थोड़ा चला लेंगे ताकि ये जो मसाले अभी हमने डाले वो भी अच्छे से भून जाए।
सुपर। देखिए कितना कलरफुल हमारी ग्रेवी लग रही है। अब हम इसमें टोमेटो प्यूरी डालेंगे। मैंने इसमें एक कप टोमेटो प्यूरी लिए है, जो बराबर तीन मीडियम साइज़ के टमाटर के बराबर है। तो इसे अच्छे से घुमा ले और जहाँ तक हो सके रेड कलर के टमाटर ले, जिसके कारण क्या होगा, आपकी प्यूरी भी बहुत अच्छी दिखेगी, रेड दिखेगी। और इसमें हम नमक डाल देंगे अपने स्वाद अनुसार। तो एक चम्मच के करीब मैंने उसमें नमक डाल दिया। और ये भी ग्रेवी देखिए ऑयल छोड़ने लगी है। अब हम इसमें एक टीस्पून कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी इसमें ज़रूर डालें, जिससे कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है जो ग्रेवी हम बनाते हैं उसमें। और इसे मिला दें। अब हमारी ग्रेवी थोड़ी ठीक हो गई है तो इसमें हम गर्म पानी डालेंगे आधा ग्लास। तो टिप नंबर टू यही है कि गर्म पानी डालने से क्या होता है, जो ग्रेवी में जो भी ऑयल है वो ऊपर आने लगता है। इसे मिला दें और इसे हम अभी ढक के पाँच मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पे रखना है। और देखिए पाँच मिनट बाद कैसे ऑयल ऐसा बाहर आ जाता है ग्रेवी का। तो इसे मिला दें, बहुत ही बढ़िया। अब इसमें क्या करेंगे, हम मटर डाल देंगे। इसमें मैंने फ्रोज़न मटर नहीं लिया है। तो टिप नंबर नेक्स्ट ये है कि मटर को हमेशा बॉईल कर ले। अगर आप फ्रोज़न मटर नहीं डाल रहे तो उसे थोड़ा सा बॉईल कर रहे, जिसके कारण क्या होता है कि वो ग्रेवी में श्रिंक नहीं होते। और अगर आप फ्रोज़न मटर डाल रहे हैं तो फिर ऐसे ही एज इट इज़ डालें। अब हमें इसे सीम पे दो मिनट रख दिया है। तो देखिए कैसे सुपर ग्रेवी दिख रही है हमारी। फिर से हम आधा ग्लास पानी डाल देंगे क्योंकि ग्रेवी थोड़ी ठीक हो गई है। इसे मिला दें और जिससे क्या होगा, और दो मिनट हम इसे ढक के रख देंगे, जिससे क्या होगा, जो ग्रेवी का जो मसाले है, जो फ्लेवर है, वो मटर में आ जाएगा। अब हम इसे ढक के रख देंगे दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे। देखिए सुपर ग्रेवी हमारी रेडी हो गई है, कितनी बहुत ही बढ़िया दिख रही है। अब इसमें हम पनीर डाल देंगे, इसे मिला लें। लेकिन अभी क्या है कि पनीर में भी इसका फ्लेवर नहीं आया है, इसलिए हम क्या करेंगे, इसे फिर से दो मिनट तक लो फ्लेम पे इसे ढककर रख देंगे। और ऊपर से हम थोड़े से जो धनिया है, हरा धनिया, उसे स्प्रिंकल कर देंगे और इसे ढककर रख देंगे दो मिनट तक, जिसके कारण मटर और पनीर दोनों में मसालों का फ्लेवर भी आ जाएगा और हमारी सुपर टेस्टी मटर पनीर रेडी हो जाएगा। तो फिर खाइए, खिलाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।